हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें हलके के पाँच गाओं का दोरा कर चुना प्रचार किया जिसके बाद बीजीपी के लिए बरोदा की चुनावी हवा साकरात्मक हो रही है एक रिपोर्ट देखिए बरोदाव चुनाव का प्रचार चरम पर है तीन नवंबर को होने वाले मद्दान से पहले चुनाव प्रचार के लिए दलो ने अपने अपने दिखकचो को प्रचार अभियान में उतार दिया आज भी बीजेपी कॉंग्रेस और इनलो के वरिष्ट नेता चुनाव के लिए प्रचार अभियान में जुटे हैं एक के बाद एक हो रही चुनावी सभाव के बाद हर कोई अपने अपने उम्मिद्वार की जीत का दावा कर रहा है लेकिन दिगजो के प्रचार का सबसे ज़्यादा फायदा बीजेपी को होता दिख रहा है इसके साथ हिस्सियम मनोहरलाल ने कॉंग्रिस का घेराव करते हुए कहा कि कॉंग्रिस कृशी कानूनों को लेकर किसानों में भ्रम फैला रही है इसके साथ हिस्सियम मनोहरलाल ने किसानों की नबस को पकड़ते हुए ऐसा मास्वर स्टोक मारा कि किसानों की नाराजगी तूर होकर समर्थन में बदल गई इस मौके पर सियम ने बुटाना के जंता कॉलिज को उनिवर्सिटी का दर्जा देने और किसानों की मंशा के हिसाब से आई एम टी स्थापित करने की भी बात कही जिसके बाद बरोदा हलके के लोग काफी खुश हैं और सकरात्मक दिखाई दे रहे हैं और ये देखा जा रहा है कि सियम के दोरे के बाद बरोदा हलके की सियासी बयार बीजेपी के लिए काफी अनुखूल हो रही है बिरो रिपोर्ट हरियाना नीवूद तो पूरे प्रदेश की जो नजरे हैं इस वक्त बरोदा पर टिकी हुई है क्योंकि जो वहाँ का उप चुनाओ है वो किसमत तैय करेगा कि आगे की राजनीती कैसी होने वाली है और अभी तक देखा ये जा रहा था कि पार्टियों में टकर है घमासान है मगर कल की जो रेली सीम मनोहर लालने की हाला कि उससे पहले कयासी लगाई जा रहे थे सीधे तोर पे कि इसका फायदा बीजेपी को पहुँचे है क्योंकि खुद रण में मुख्य मंत्री उतर चुके हैं पांच गाओं का दोरा क्या और जैसे जैसे शाम बीटती रही वैसे वैसे माहौल बीजेपी की तरफ बदलता चला गया और आखिर में मनोहर लालने कैसा मास्टर स्ट्रोक मारा कि अब कह सकते हैं कि कही ना कहीं बरोदा की हवा बीजेपी की तरफ चलने लगी है मुख्य मंत्री मनोहरलाल ने साफ कहा कि अगर मंडी और MSP खत्म की जाती है तो मैं राजनीती से स्तीफा दे दूँगा खुद अगर मुख्य मंत्री और प्रदेश का मुख्या बड़ी बात को कह देता है बता दे कि कल खुद मुख्य मंत्री अपने उमीदवार के लिए चुनाव प्रचार में उतरे थे इस दोरान उमीदवार योगेशुर दत भी मुख्य मंत्री के साथ देखे हमारे सहयोगी मुखेश मंडल इस वقت हमारे साथ और जुड चुके है चलिए चलिए मुकेश आपको आपको रोगना चाहूंगा बनाए रखूंगा आपको हाला कि आपको बता दे किस तरह से मुके मंतिरी ने जो है दौरा किया और दौरा के बाद में जिस तरह से जो बयार बतली है वो अपने आप में देखने लायक है सियम मनोहरलाल ने संबोधन में क्या का आपको बता देते हैं अगर मैस्पी खत्म होती है तो राजनीती छोड़ दूँगा क्रिशी कानूनों को लेकर किसानों को डराया जा रहा है विपक्ष पर हमला किया है हमने ब्रश्ट अचार को रोकने के लिए कई कड़े कदम उठाए हैं मुक्खे मंतिरी मनोहरलाल ने अपने संबोधन में का और कहा है लेकि इन बरोदा में विकास नहीं रुकेगा हमने पूरे प्रदेश में बहुत काम किया है और बरोदा की समस्याओ का समाधान करेंगे मुक्खे मंतिरी मनोहरलाल ने अपने संबोधन में बड़ी बाते कही थी योगेश्वर दतने इलाके का नाम रोशन किया है MSP खत्म हुई तो राजनीती छोड़ दूगा कल का जो सबसे बड़ा बयान मुक्खे मंतिरी का यही रहा इसको मास्टर स्टॉक के तोर पर भी देखा जा रहा है खुद मुक्खे मंतिरी ने इस बात को कहा कि MSP खत्म नहीं होगी मंडिया खत्म नहीं होगी जिसको लेकर अभी तक इस्तिती ब्रामक बनती जा रही थी कहीं न कहीं यह सामने आ रहा था लगातार बाते उठ रही थी कि MSP खत्म कर दियाएगी लेकिन मुख्य मंतरी ने साफ कर दिया कि MSP खत्म नहीं होगी हमने पूरे प्रदेश में बहुत काम किया मुख्य मंतरी की बड़ी बाते हैं जो हम आपको ग्राफिक्स के जरिये समझा रहा है बरोदा की समस्याओ का समाधान करेंगे ये भी बात मुख्य मंतरी मनोहरलाल ने कही योगेश्य और दतने इलाके का नाम रोशन किया है मुख्य मंतरी की जो बड़ी बाते हैं वो आपको दिखा रहे हैं MSP खत्म होई तो राजनीती छोड़ दूँगा राजनीती से स्तीफा दे दूँगा क्रिशी कानूनों को लेकर किसानों को डराय जा रहा है साथ ही मुख्य मंतरी ने ये भी कहा है हमने ब्रश्च चार को रूखने के लिए कई कड़े कदम उठाये हैं बरदा के विकास में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी हम जो कहते हैं वो करते हैं मुख्य मंतरी मनोहरलाल ने अपने संबोधन में जो कहा बड़ी बाते हैं आपको बता रहे हैं आचार सहीता लगने के कारण कुछ काम रुके हैं देखा भी गया था किस तरह से एक साल पूरा होने पर जब प्रदेश के सबी जीलों को कुछ नहीं कुछ मिलाता तो उस दोरान सोनी पत को कुछ नहीं मिल पाया था उसकी वज़े यही थी के आचार सहीता लगी हुई थी हलाकि अगर चुनाव कदोर नहीं होता तो सोनी पत को भी काफी कुछ मिलता तो किरिशी कानूनों को लेकर किसानों को डराये जा रहा है मुख्य मंतिरी मनौहलाल ने कहा उनके समर्थन में नहीं है लेकिन सस्तो यह है कि किरिशी कानून किसानों के समर्थन में है मुख्य मंतिरी का कहना है साथ ही मुख्य मंतिरी ने मास्टर स्ट्रोक मारते हुई यह कह दिया कि अगर मंडिया और MSP खत्म होती है तो वो राजनेती से सन्यास ले लेंगे एक मुख्य मंतिरी के तौर पर एक प्रदेश के मुख्या के तौर पर इस बड़ी बात को कह देना अपने आप में आस्वस्त कर देता है कि हाँ MSP लगातार बरकरार रहने वाली है तो मुख्य मंतिरी ने जो बड़ी बात है कि वो ग्राफिक्स के जरी हम आपको बता रहे हैं क्रिश्वी कानूनों को लेकर ब्रामा के स्तिती फेलाए जा रहे हैं ब्रश्टा चार को रोकने के लिए कई कड़े कदम हमारी सरकार ने उठाये हैं ब्रवदा में विकास में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे हम जो कहते हैं वो करते हैं और मुख्य मंतिरी ने कहा कि आचार सहीता लगने से कुछ काम जरूर रुके हैं लेकिन चुनाओ के बाद उन विकास कार्यों को दुबारा कराया जाएगा ब्रवदा के साथ किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा ब्रवदा की समस्याओ का समाधान किया जाएगा सभी समस्याओ को सुलजाया जाएगा सुना जाएगा उनका निवारन किया जाएगा साथ ही उन्होंने अपने उम्मीदवार योगेश्व अर्दत का जिक्र करते हुए कहा कि योगेश्व अर्दत ने नाम रोशन किया है क्रिशी कानूनों को लेकर किसानों को डराये जा रहा है साथ ही मुख्यमत्री ने ये भी कहा इस वक्त की बड़ी खबर से आपको रूबरू करा देते हैं इस वक्त की बड़ी खबर यह बरोदा से डिप्टी सीम दुश्यंत चोटाला गंगाना पहुँचे हैं गंगाना गाउं से करेंगे चुनाव प्रचार की शुरुआत पहले मुख्यमंत्री कल पहुँचे अब उप्टी मुख्यमंत्री पहुच चुके हैं खेल मंत्री संदीप सिंग भी साथ में मौजूर रहेंगे डिप्टी सीम दुश्यंत चोटाला के पांच गाउं में जंग सभाई करेंगे दुश्यंत चोटाला बरोदा से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं डिप्टी सीम दुश्यंत चोटाला गंगाना गाउं पहुचे हैं और अपने रत्याशी के लिए चनाव प्रचार में उतरेंगे पांच गाउं का दौरा करेंगे कल मुख्य मंतरी ने पांच रेलिया की और आज उप मुख्य मंतरी ने मोर्चा समाल लिया है खेल मंतरी संदीर सिंग भी इस दौरान मौजूद रहेंगे पाँच गाओं में जन्द सभाई करेंगे उपमुक्ते मंतरी दुशन्त चोटाला डिप्टिस्थियां दुशन्त चोटाला गंगाना गाओं पहुँचेंगे पहले और उसके बाद पाँच गाओं का दौरा किया जाएगा खेल मंतरी संदिट सिंग भी इस दौरान मौझूद रहेंगे और पाँच गाओं में जन्द सभाई होंगे और जन्द सभाई को संबोधित किया जाएगा इस वक्त की बड़ी खबर से आपकर उबरू करा रहे थे गंगाना गाओं में डिप्टी सीम चुनाव प्रचार करेंगे और पांच गाओं का दौरा करेंगे अपने उम्मीदवार योगेश्वर दत के लिए चुनावी मैदान में उतरे हैं डिप्टी सीम दुशन्त चोट चाला वोट की अपील करेंगे साथ ही बदाने की कोशिश की जाएगे अपने कामों को गिर्वाया जाएगा और ये भी बताया जाए किस तरह से आगे और विकास किया जा सकता है मनोहर मास्टर स्ट्रोक की बात कर रहे हैं हम कल जो मास्टर स्ट्रोक मुख्य मंत्री मनोहर लाल ने मारा वो यही था कि अगर MSP और मंडी खत्म की जाती है तो मैं राजनीती से स्तीफा दे दूँगा बीजेपी के प्रवक्ता प्रोफेसर विरेंदर स्ट्रोक मारा की लगता है कि अब जो बैयार है वो बीजेपी की तरफ दिखने लगेगी गोहाना की देखिए सीधी बात मुख्य मंत्री जी ने की है और इससे पहले भी ये बात बारं बार दोराई गई है कि कॉंग्रेस किसानों को गुमराह करने के लिए जैसे पहले दशकों तक जूट बोल बोल करके उनका शोचन करती रही है इस बार भी और इस बरोदा उप्चनाव के मुहाने पर भी खड़े होकर उसमें वही करने की कोशिश की है इन्होंने लगातार जूट बोला नए कानून आने के बास के मंडी नहीं रहेगी, MSP नहीं रहेगा और सबको मालूं था कि ना कहीं मंडी जा रही है ना MSP जा रहा है कॉंग्रेस हो पार्टी है जो MSP खतम करना जाती दिम्हम्माहन भी विक किराज में हम वो पार्टी हैं, हम उस पार्टी के प्रद्रिदी हैं जिसके मुकिया जिसके शिकर मेंता, देश के शिकर मेंता, नरिंदरोदी जी ने क्या कहा कि MSP किसी सूरत में समाप्स नहीं होनी चाहिए कॉंग्रेस के किये हुए पहले के पाप को भी उन्होंने कहा कि इसका निराकरण होना कि किसी कीमत पर MSP कर्प नहीं होने देंगे यह हमने आते ही 14 में जब सरकार पहली बारबनी भी तब भी करके दिखाया था और नया जूट नहीं से जब कॉंग्रेस में बोला तब भी हम हमकार भर के कह रहे हैं सच बता रहे हैं लोगों को के ससलों का MSP नकेवल मिन रहा है लेकिन देड़ गुना लागत से MSP हो हमने इसके लिए स्वामी नातन आयोग की रिपोर्ट को लागो कर दिया है जो कर दिया है उसको किसान समझ रहे हैं देख रहे हैं कॉंग्रेस कालपनिक बहर दिखाना चाहती है बेडिया आया बेडिया आया ना कोई बेडिया है ना बेडिया आने वाला है और अगर ये भेडिये की खाल में खुद भी आएंगे कॉंग्रेसी तो हम इनका भी इलाज जमीन पर धरातल पर तक्चाई की तर्वार से करने वाले हैं और सत्य ये है बंडी कहीं नहीं जा रही बंडी यहीं थी यहीं है और MSP पहले से बेतर पहले से ज़्यादा पसलों का मिल रहा है बुख्यमंत्री जी ने एक वाक्य में कह जिया कि अगर इस पर आज जाई तो मैं राजनी पी छोड़ दूगा इसके बाद इसके पास हमारे विरोधियों के पास कहने को कुछ बचा ही नहीं है चीजे शीशे की तरह साफ ठीक और साफ हो गई है विरेंद्री जिस तरह से किसानों को समझाय जा रहाता है तीन किरशी कानूनों को लेकर बताय जा रहाता कि जो किसानों का जो एक घुसा था कि MSP को खत्म कर दे जायएगा लेकिन मुख्य मंतरि ने हाफ कह दिया है कि अगर ऐसा होता है मुख्यमंत्री होते हुए उस कमेटी के प्रधान थे जिसमें स्वामी नातन आयोग की रिपोर्ट लागू की थी हिम्मत होती तो भुपेंदर सिंग उठा चोधा के चुनाव में वहीं उसी परोगा में खड़े होकर कहते कि तुम्हारी MSP की स्वामी नातन वाली रिपोर्ट लागू नहीं की तो मैं राजनीती छोड़ दूँगा चुनाव नहीं लड़ूगा या सियासत से किनारा कर लूँगा कहें तो तब जब कुछ करने की हिम्मत हो विरेंदर जी चुनाव परचार में तो सभी नेता और मंत्री लगे वे हैं लेकिन सीएम जो है अब आके मैं चुनावी मैदान में उतरे हैं तो कहीं न कहीं अब इसको ये मान लिया जाए कि हाँ ये जो रणनीती थी वो कहीं न कहीं इस तरह भी थी कि अब जब जैसे चुनाव नजदीक है तो चाप जादा छूटेगी और जिस तरह से सीएम ने एक के बाद एक पाँच गाओं का दौरा किया चुनावी सभाय की लोगों को भुनाने में काफी मदद मिलेगी बयार जो है वो बीजेपी की तरफ होती दिखेगी चुनाव एक संग्राम होता है प्रजात अंद्रिक दिवस्टा में और उस संग्राम में सहरतरे की रणनीती अपना ही जाती है शत्रू जो आपका है वो आपके बारे में भर्म पहलाता है गुम्रा करता है लोगों को आपको साथ इस तरह के कोई बादल अगर चाते हैं तो चीरना होता है और अपनी बात लोगों के सामने और अधिक मजबूती और स्वश्टा से कहनी होती है मुख्यमंत्री जी कब कहां पर जाएंगे कि हमारी रणनीती पार्टी की जो चुनाव की समीती है प्रबंदन की उनकी नीती के अनुसार उनकी रणनीती के अनुसार वो कुल मिला करके भारती जनता पार्टी ने बारती जनता पार्टी हर चुनाव चीतने के लिए लड़ती है बरोदा का संग्राम हम चीतने के लिए जीत सुरिश्चित करने के लिए लड़ रहे हैं और मुझे विश्वास है कि अन्ततो गत्वा हमारी समर नीती बरोदा में काम उसको डहाने की पूरी तैयारी हो चुकी है। लक्ष में जाके क्या हासिल करेंगे तो हम बरोदा के मतदाता के विवेग के भरो से अपनी जीस की पता का लेराने वाले हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कर रैली की दबादप पांश रैलिया की है गाउं में जा जाकर और यह सीधा संदेश दे दिया है कि ना मंडी बंद होंगी और ना ही MSP खत्म होगी अगर ऐसा होता है तो उसके लिए मैं हूँ और मैं सबसे पहले स्तीफाद हूँ एक मास्टर स खत्म हो जाएगा और इसी बात को लेकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा यदि MSP खत्म होता है तो मैं राजनिती छोड़ दूगा तो कहीना कहीं इस बात से जो तमाम किसान थे उनका समर्थन को मिलता है और लगातार जिसता से मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने विपक्ष को कॉंग्रेस पार्टी है वो किसानों को भ्रमित कर रही है कहीना कहीं उन्होंने साथ तो पर यह भी कह दिया कि जब यहां के मौजुदा विधायक स्रीकृष्ण उड़ा का निधन हुआ तो मैंने खुद को अपने आपके सामने लाकर मैंने कहा कि यहां का बरोदा का विकास मैं करूंगा आपका विधायक मैं हूँ और कई करोरों के योजना वो मैंने दी हला की उन्होंने साथ तो पर ये भी कह दिया कि अभी आचार संगता लागू है इसलिए कुछ काम नहीं हो पाए है लेकिन जो फंड है उनकी कमी नहीं है लगातार उन्होंने पांच गाव में दोरा किया और लगातार जो लोग पहले के साथ नजरा रहे थे खास तो पर किसान की बात करें वो कल जब मुख्यमंत्री का भाशन हुआ उसके बाद कहीं ने कहीं वह उनका भी समर्थर मुख्यमंत्री मनहोला को मिले लगा और यही वह वजह है कि लगातार आप देख रहे हैं कि पहले विरोधों का भी सामना करना पर रहा था उनकी नेताओं का जो लोग विरोध करते थे आज वह मुख्यमंत्री मनहोला के साथ है बीजेपी के साथ है योगेश्वदत के लिए प्रचाल कर रहे हैं और कल के बाद जो रनिती बनी है जो माहोल बना है उसको उसको लेकर साथ यह कह सकते हैं कि मुख्यमंत् पर पास कोब में जाके उन्होंने किसानों को साबतर थे कहा जिया कि आपका MSP खत्म नहीं होगा मंडी इसको सरकार ख़री देंगी विरोध कर रहे लेकिन कल के बाद आप ने देखा कि जसतरा से म gent Song हुआ है जिस तरह से किसान जो पहले विरोध कर रहे थे वह मुख्मंत्री मनोहरलाल के साथ खड़े नजर आए उनके भासन के बाद तो कहीं न कहीं यह कह सकते हैं कि बरोधा का जो रणिती है जो समीकरन है उसको उसकी बात करें तो कल के बाद वह समीकरन चेंज होते नजर आ हैं और तमाम जो किसान है उनका मिलता है लगातार किसानों की बाद मुख्मंत्री मनोहरलाल के अपने आप पाज गाउं में और वाटों जगें उन्होंने साथ तरु पर कह दिया कि MSP को खत्म नहीं किया जाएगा आपकी जो समस्या है उसका निवारण होगा बरोधा काम न पक्षी पार्टी कर रही है तो इससे बचना होगा किसानों को और साथ पर उन्हें ने खुले स्वार में कहा दिया खुले मंद से उन्होंने कहा कि यदि मंद से खत्म होता है तो सबसे पहले इस्तिफा मैं दूंगा किसी भी स्टेट के मुख्यमंत्री के लिए बहुत बड़ी बात यह है कि वो खुद इस्तिफिक के प्रेश करते हैं खास करके जब ऐसा किसानों वाला मुद्द हो उन्होंने खुद कॉण्फिडेंस के साथ कहा कि किसानों की कोई समस्या नहीं होगी जो MSP है उसको कभी खत्म नहीं किया जागा तो कहीं ना कहीं कल के बाद माहौल जो है वो एक बार बदलता नजर आ रहा है और जो बीजेपी की लहर है उसमें वो किसान भी सामिल हो गए हैं जो पहले बीजेपी के खिलाब थे जो मुख् पास आ रहा है और जो है प्रचार पर रोकने के लगा लिए उसी से जस्ट पहले मुख्यमंतिरी खुद उतरे मैदान में और सीधी सटेक एक बात में बात कह दी के मैं मुख्या हूँ और अगर वरोधा का विकास ऐसा नहीं है कि नहीं होगा वरोधा का विकास होगा हम करें तो 163 करोर की सौगात मरोदा को मिल चुका है और खास तो पर आपको याद होगा जब मुख्यमंत्री मनुहलाल हर्याना भूंदिली में बैठे थे और योगेश्वरदत तमाम खिलारियों के साथ वहां पर पहुंचे थे उन्होंने साथ तो पर कहा कि मुझे किकर दीजे मैं इस वर बीजेपी के खाते में यह सीट डालूँगा हलाकि आपने देखा कि परचार परसार में तमाम लोग थे लेकिन खिलारी कहीं नजर नहीं आ लेकिन अब वह फिलारी भी तमाम परचार परसार में नजर आ रहे हैं योगेश्वरदत के साथ उन्हों खिलारी आप साथ नजर आ रहे हैं जो बीजेपी के नेता हैं उनके समतर में आ रहे हैं तो कहीं न कहीं एक रनीती की तहत कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री का वहां जाना और जिस्ता से उन्होंने साब तोर पर खुले मंद से कहा कि कोई भी समस्या नहीं रहेगी बरोदा में फंड रिलीज कर दिये गए हैं और भी तमाम अचार संगिता के बदे नजर अभी यहां विकास कार्य नहीं हो रहे हैं कुछ काम अभी रुका हुआ है लेकिन जितना विकास होना चाहिए उसे ज्यादा हमने विकास किया है और जब यहां से जो विधायक उनकी मित्ती हुई उसके बाद उ अधिस्तान से विपक्षी पार्टी और किसानों को बरगलाने की कोशिश करें गुमराह करने की कोशिश करें इसको लेकर उन्होंने साब तोर पर कह दिया कि यदि आप लोग के मन में ये सवाल है कि मस्पी खत्म होगा तो मैं मुख्यमंती मनहोलाल इस्तिफा दे दूँग वो किसान अब मुख्यमंती मनहोलाल के साथ नजर आ रहे है और लगातार आप ने देखा कि जिसना से मुख्यमंती मनहोलाल ने परचार परसार किया उसके बाद किसानों का जो हुजूम है उन्होंने समर्संदिया और आज की बात करें तो आज जहां भी योगिस्त दिजार है वां उनका स्वागत हो रहा है वहां किसान तबावालि कृटनाम जो आज किसान हैं? कि अच्छी पहल है एक बात है कि जो किसान पहले खिलाब तया उनके समर्थर में आREE किर्वां है कि अब जो ऌन देश को मध्यां टीन यही काम किया सभसेधे कर अध्यादेश के बारे में किसान को समझा है उन्होंने कहा कि आखिर ये किसानों के लिए है कितना फाइदे मंद है तमाम चीजों पर उन्होंने बात की और यही वज़ा है कि जब किसानों को यह पता लग गया कि यह बिल हमारे फाइदे के लिए है मैस्पी खत्व नहीं होगा मंडिया बंद नहीं होगी हमारा आनाज है उसकी पूरी कीमत मिलेगी आनाज का एक एक दाना सरकार हमसे खड़ी देगी तो कहीं न कहीं किसान को ये समझ माया कि ये जो बिल है वो किसानों के लिए है और यही वज़ा है कि किसानों ने मुख्यमंत्री मनहोरलाल को समर्थन दे दिया है और कहा जाता है बरोजा विधान स जवाब उनको नहीं मिल पारा तो उन तमाम सवालों का जवाब मुक्यमंत्री मनहोरलाल ने अपने जनसभा के द्वारा दिया उनके बाध्यम से उनने साथ तरप नहीं है मैं किसानों के साथ खड़ा हूँ जरुत पढ़िते हो इस्तिफा पिदे दूँगा लेकिन MSP कभी खात्म नहीं होगा चले वोके साब का बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानखारी के लिए तो आपको दिखार दे किस तरह से लास्ट आज